ईसाई समुदाय अब इस बात को लेकर आज सड़कों पे था, पूरे देश भर में इनका आंदोलन चला कि कुछ लोग जानबूझकर चर्चों पर या इनके संस्थानों पे हमला कर रहे हैं, ये आरोप लगाते हुए कि धर्मांतरण जबरदस्ती कराया जा रहा है। आज इसको लेकर jharkhand में भी एक बड़ा प्रोटेस्ट हुआ, रैली निकली। हमारे साथ इस पूरे मुद्दे पर बातचीत करने के लिए रतन तिर्की जी हैं। रतन तिर्की टीएससी के मेंबर भी रह चुके हैं और jharkhand आंदोलनकारी भी हैं। दादा, आप ये जो विवाद उठा है कि धर्मांतरण हो रहा है, लोभ लालच या डरा के धमका के ईसाई मिशनरी करा रहे हैं, इसके विरुद्ध ये इस तरीके की बात आ रही है कि कोई लोग हमला कर रहा है। हालांकि वो भी कानूनी रूप से गलत है। अगर आप डरा के भी कर रहे हैं, धमका भी के भी कर रहे हैं, तो केस एक रास्ता है जो कॉन्स्टिट्यूशनली है। आज आप लोग का जो प्रोटेस्ट हुआ ये, इसमें आप लोग क्या बताना चाह रहे हैं और सरकार से क्या गुहार कर रहे हैं?
देखिए, ये जो आज जो विरोध हुआ, ये एक संविधान के दायरे में रखकर विरोध किया गया, विरोध दर्ज किया गया। और विरोध दर्ज करने के साथ साथ केंद्र सरकार और राज्य सरकार को भी यह बताने का प्रयास किया गया है कि धर्मांतरण जैसा जो जो विषय है और वो एक बहुत बड़ा इशू नहीं है। और ये धर्मांतरण को लोग अगर बोल रहे हैं कि नहीं जबरन ईसाई मिशनरी जो है वो जबरन धर्मांतरण करा रहा, तो ये हास्यास्पद हास्यास्पद आरोप है। मैं इसकी आलोचना करते हुए कहना चाहूँगा कि जो भी इस आरोप को लगा रहे हैं, चाहे वो संघ परिवार हो, हिंदू कट्टरपंथी संगठन हो, एबीवीपी हो, भाजपा ने समर्थित जो संगठन संस्थाएं हैं, उनको ये समझना चाहिए कि याद होना चाहिए और इतिहास को भी थोड़ा उनको जानना चाहिए कि जब ईसाई मिशनरी मिशनरियाँ आई थी ब्रिटिश काल में, तो उन्होंने देखा यहाँ पर कि बहुत शोषण है, सेठ साहूकार बनिया समाज जो है वो आदिवासियों की ज़मीन लूटते हैं, जिनका वो आदिवासी जिनका पूरा का पूरा जो सिस्टम है, दिनचर्या है, वो जल जंगल ज़मीन पर और प्रकृति पर आधारित है। तो उन लोगों ने महसूस किया कि इनको जो ज़रूरतमंद चीज़ है, जैसे उनके उनकी उनको शिक्षित करना, उनके स्वास्थ्य की सेवा करना, मानवीय गुण को उनको शिक्षा देना, तो मिशनरी यहाँ आए और उन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य के साथ, ब्रिटिश के साथ एक समझौता किया कि जहाँ जहाँ आदिवासी बहुल क्षेत्र हैं वहाँ जाकर वो शिक्षा, स्वास्थ्य और ये के में काम करना चाहते हैं। तो ब्रिटिश तो अंग्रेज़ थे, उन्होंने कहा अच्छा काम है जो जाइए। तो अनुमति परांत, अनुमति लेने के बाद ईसाई मिशनरियों ने अपना शिक्षा सेवा, शिक्षा में सेवा दिया, स्वास्थ्य में सेवा दिया और मानवीय सेवा में उन्होंने ध्यान लगाया और वो बढ़ता गया। यहाँ पर एक सवाल उठता है कि 200 साल हो गए ईसाई मिशनरियों के यहाँ भारत में आए हुए, 1800 से पहले, अठारह, उन्नीस सौ से पहले, दो सौ साल हो गए। इन दो सौ सालों में आज तक 2000 जब जब जनगणना हुई भारत की जनगणना 2011 में हुई, अंतिम जो जनगणना हुई है, उसमें जो ईसाई मिशनरियों, ईसाई समर्थकों को, ईसाई मिशनरियों की, की जो आबादी भारत के जनगणना आयुक्त बता रहे हैं वो दो पॉइंट तीन फीसदी है, दो पॉइंट तीन प्रतिशत ही है। तो आश्चर्य इस बात का है कि डर किसको है, क्यों भाजपा की सरकार, केंद्र की सरकार और ये जो बड़े बड़े हिंदू डरते क्यों
रतन दा, आप कह रहे हैं कि हाँ ठीक है, आपसे डरते, आप कह रहे हैं कि ये कोई सीरियस टॉपिक नहीं है धर्मान, लेकिन पूर्व की सरकार जो यहाँ थी, रघुवर दास की सरकार, वो इसको इतना सीरियस टॉपिक मानी कि उन्होंने तो बाकायदा एक कॉन्स्टिट्यूशन में आ, मतलब बिल लाया, उसका कानून बनाया कि अगर कोई भी धर्मांतरण jharkhand में होगा तो उपायुक्त को सूचित करके और उनके आदेशानुसार ही होगा।
नहीं है। देखिए यहाँ पर इनको ये समझना होगा कि देखिए जो फांसीवादियों की एक जमात है, बहुत बड़ी फांसीवादियों की एक जमात है, इनके पास विकास कोई एजेंडा नहीं है। हमारा कहना है कि धर्मांतरण, आज अगर लोग ईसाई, आदिवासी लोग ईसाई धर्म अपनाए या अपना रहे हैं, उसके पीछे सोच क्या, भाजपा को ये समझना चाहिए कि आरएसएस को, विशेषकर संघ को, कि 1925 से लेके आज तक क्या काम किया, और इसी बीच ईसाई मिशनरियों ने गांव-गांव क्षेत्र में जाकर, वही मैं उसी बात को दोहरा रहा हूँ कि शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो काम किया वो अनुकरणीय है। तो इन उनका साम्राज्य स्थापित हुआ। ईसाई मिशनरियों ने शिक्षा और स्वास्थ्य के सेवा में एक साम्राज्य स्थापित किया कि हम लोगों ने आदिवासियों का विकास किया। तो अब ये विकास को दरकिनार करके, इनके पास अब कोई मुद्दा नहीं है, ये आदिवासियों के शिक्षा, स्वास्थ्य, उनके उत्तरोत्तर विकास के लिए, उनकी ज़मीन को बचाने के लिए, जंगल पर उनको मालिकाना हक देने के लिए, पांचवी अनुसूची पर उसको अधिकार दिलाने के लिए, पेशा कानून के लिए दिलाने के लिए, उस पर काम करना चाहिए। ये इन फांसीवादियों को, भाजपा की सरकार को या भी जो भी हिंदू कट्टरपंथी हो। लेकिन मेरा ये कहना है कि क्यों इस सवाल को बेतुका एक रखें, इनके पास कोई विकास का एजेंडा नहीं है और इसी के सहारे डिवाइड एंड रूल, बांटो और ये करके ये राज करना चाहते
अगर ऐसा रहता दादा तो जेएमएम की सरकार अभी बनी है, वो उस कानून को ख़त्म कर देती, रघुवर दास की वाली। आपको याद है? मुझे याद नहीं है कि क्या कोई ख़त्म हुआ वो कानून, वो तो अभी भी राज में वही है सिस्टम।
हैं। जेएमएम, जेएमएम के एक सेकुलर चेहरे के रूप में काम करे। देखिए आप देखिएगा, संताल परगना क्षेत्र में भाजपा ने लुइस मरांडी को लेकर प्रयास किया और लुइस मरांडी जीती वहाँ। वो ईसाई है, ईसाई धर्म धर्म मानती हैं और जेएमएम के जितने भी एमएलए हैं तीस साल से पैंतीस साल से सब ईसाई हैं।
चार परसेंट jharkhand में हम लोग ईसाई आदिवासी रहते हैं। तो मेरा ये कहना है कि कहीं ना कहीं मिशनरियों के काम का प्रभाव है जिसके बल पर जो गांव के लोग हैं और क्षेत्र के लोग वो मानते हैं, तब तो वो वोट देते हैं।
नहीं नहीं, मेरा सवाल ये था कि अगर आप कह रहे हैं कि मान लीजिए भाजपा या भाजपा शासित या आरएसएस उनसे संबंधित संगठन आपका वो काम नहीं देखना चाह रही या पसंद नहीं कर रही, तो वर्तमान में सरकार आई जैसे नियोजन नीति को बदला, उस कानून को भी बदल सकती थी, पर हेमंत जी को भी हो सकता है किसी दिमाग के कोने में लग रहा है कि नहीं वो कानून जरूरी है।
कह रहा है कि जेएमएम का एक सेकुलर का चेहरा, सेकुलर चेहरा लेकर चल रही है, वो पूरी तरह कट्टरपंथी नहीं है।
हम्म।
वो चाहती है, जेएमएम सरकार चाहती है कि चूँकि उनका जो बेस है वो कभी धर्म आधारित आंदोलन उन्होंने नहीं किया।
हम्म। हम्म।
उन्होंने यहाँ के आदिवासियों को और यहाँ के झारखंडियों को, जो यहाँ के विकास के लिए जेएमएम ने लड़ा। और पहला जो उनका लड़ाई था, मैं उस आंदोलन में था, हम लोगों ने कभी जेएमएम के साथ जितना भी संघर्ष किया, हम लोग तो आजसू के थे, ऑल jharkhand स्टूडेंट्स यूनियन के, हम लोगों ने कभी धर्म की लड़ाई नहीं लड़ी। तो जेएमएम को मैं जब से जान रहा हूँ छियासी सतासी से, इस दरमियान कभी भी, हाँ बीच में आ, कुछ आ, कुछ एक लोग आ, हो सकते हैं जो धर्म की वकालत करते रहे होंगे, लेकिन बहुतेरे जो रहे हैं जेएमएम में, jharkhand मुक्ति मोर्चा, मैंने गुरुजी को कभी धर्म पर या फिर आ, आ, बोलते नहीं देखा कि ईसाई मिशनरी। हाँ, उन्होंने यह इतना कहा कि ईसाई मिशनरियों के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। इवन बाबूलाल ने भी कहा है, और आज जो बीजेपी के साथ खड़े हैं सालखन मुर्मू जी अपने एक संगठन बना के, उन्होंने भी ईसाई मिशनरियों के साथ काम करके अपने आंदोलन को एक बल दिया।
नहीं दादा, ये हाँ।
रही बात रही बात कि हेमंत सोरेन सरकार या ने इस बिल को क्यों खत्म नहीं किया, इस बिल का महत्व कहाँ है, आज कहाँ ये प्रयोग में हो रहा है, वो स्वतः खत्म, क्योंकि ये कानून
नहीं, अखबार में तो डेली छप रहा है, कभी वहाँ धर्मांतरण हो गया, कभी वहाँ मंत्रांतरण हो गया।
अखबार की बात, अखबार में जहां तक आ रहा तो कौन अखबार छाप रहा है? आप अगर, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, यहाँ कितने अखबार जिनका काम ही आज जब से मोदी की सरकार आई है, जब से भाजपा के साथ, रोज एक न एक इशू को लेके बेवजह। और जब हम लोग भौतिक निरीक्षण करते हैं वहाँ जाके, तो लोग कहता है कि नहीं दादा हम लोग तो ऐसा नहीं बोले थे, हम लोग ऐसा नहीं बोले थे। और कितने मामले आप सिमडेगा में देख लीजिए, गुमला में कितने मामले दर्ज हुए और कितने पर कार्रवाई हुई है, क्योंकि वो ऐसा नहीं है। इसीलिए मेरा ये कहना है कि ये ये कानून स्वतः निरस्त हो जा रहा है। इस पर अभी मैंने उपायुक्त, इसके पहले जो उपायुक्त रांची के उपायुक्त, हमने पूछा कितने मामले आए, बोला आए नहीं है, कोई दर्ज नहीं करता, कोई दर्ज नहीं करता। इवन थानेदार के यहाँ जो लोकल थाने ने पूछा कि धर्म परिवर्तन से मामले कोई दो, दो, दबाव या फिर लोभ लालच या जबरन, बोला हमारे पास ऐसा कोई आंकड़ा नहीं है। हाँ, चर्च पर हमले होना, पत्थरबाजी करना, ये निरंतर चालू है, इस पर हो रहा है।
ठीक है, अगर जैसे आप बोले कि अभी जो हाल फिलहाल में बीता बड़ा दिन क्रिसमस डे, तो उस दिन छत्तीसगढ़ में जो हुआ, पर आप बीजेपी आरएसएस को दोषी मान रहे हैं, लेकिन कांग्रेस की भी सरकार में आपको याद होगा कांग्रेस की भी सरकार में उस समय ये घटनाएँ घट रही थी, मिशनरी लोग कहीं दबी जुबान से बोल रहे थे, कहीं भी चुप हो जा रहे थे। तो आप तो मतलब सिर्फ एक पार्टी पे आरोप लगा रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस की सरकार की जो बात आप कर रहे हैं तो जितने भी थाने हैं पूरे देश में, कांग्रेस की सरकार में ही उस थाने में मंदिर बने।
हम्म। हम्म।
तो मेरा यह सवाल यह है कि ठीक है मंदिर बना, उसका कोई विरोध नहीं हुआ, तो क्यों नहीं वहाँ चर्च भी बनना, छोटा सा आस्था का स्थल है।
हम्म।
ये बात सही है कि ये देश हिंदू प्रधान देश है, हिंदू बहुल रा, राष्ट्र है, हिंदू आस्थावान लोग ज़्यादा हिंदू धर्म हिंदू को धर्म मानते हैं, लेकिन हिंदू को धर्म लोग सुप्रीम कोर्ट मानता नहीं है। कई ऐसे चिंता को जो हिंदू हिंदू को धर्म हिंदुत्व को धर्म नहीं मानते हैं, एक आस्था मानते हैं, एक विश्वास मानते हैं, एक जीने का जरिया जिसमें स्वच्छता है, जिसमें सारे गुण हैं, सभी धर्मों का गुण हिंदुओं में भी है, हिंदुओं का सभी गुण ईसाइयों, ईसाई धर्म में, सभी धर्मों में, ये हम लोग मानते हैं। लेकिन हमारा ये कहना है कि ठीक है, ये जब बात सामने आ आ रही है और छत्तीसगढ़ में जिस तरह से हमले हो गए हैं, तो छत्तीसगढ़ की सरकार जो है, अभी जो पूर्ववर्ती सरकार जो है, अब तो उसके हाथ से सत्ता चली गई, तो कांग्रेस के समय भी भी, भी वो धर्मांतरण का इशू उठता रहा वहाँ, और उस समय भी कांग्रेस चुपचाप रही है, क्योंकि उनके अंदर एक सेकुलर का मतलब धर्मनिरपेक्षता का उनका चेहरा है। कांग्रेस लेकर ढो के चल रही है या ढाप के चल रही है या कैसे भी चल रही है, लेकिन वो अपना राजनीतिक रूप से अपने अपने को एक धर्मनिरपेक्ष पार्टी मानती है। तो इसीलिए मेरा यह कहना है कि पार्टियों को इस पर न लेके एक समाज के जो दिग्गज हैं,
ठीक है, लेकिन अभी जो सरकार वहाँ छत्तीसगढ़ में है उनको तो प्रोटेस्ट करना चाहिए कि मान लीजिए अगर 2005 से ही आप कह रहे हैं कि चल रहा है इस तरीके का मामला, कभी छोटा होके रह जाता है, कभी बड़ा हो जाता है, इस बार ज़्यादा हो गया इसलिए आप लोग को सड़क पे उतर के अपना विरोध दर्ज करना पड़ा। तो वहाँ की सरकार से आप पूछते हैं कभी कि क्यों ऐसा हो रहा है हमारे साथ, या अगर हम भाई अल्पसंख्यक है तो सिक्योरिटी प्रोवाइड करना भी तो गवर्नमेंट का काम है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है आपका।
एकदम स्थानीय संगठनों ने, छत्तीसगढ़ के स्थानीय ईसाई संगठनों ने, जो वहाँ के यूथ संगठन है, उन लोगों ने वहाँ के गृह मंत्री, डीजीपी और मुख्यमंत्री को को मिलकर इस बात, इस आशय से की जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया है कि इस पर हम लोग कार्रवाई करेंगे, इतना बड़ा आश्वासन दिया है। लेकिन फिर भी मेरा कहना है कि कांग्रेस की सरकार के अंदर भी ऐसी ताकतें जो हैं, जो कहीं ना कहीं ऐसी ताकतों को सपोर्ट करती हैं।
ठीक है, अब मेरा सवाल इस घटना से इतर होगा। जिस जिन संघों का नाम ले रहे हैं उसमें से कुछ लोगों का मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि हम कट्टर हैं, हम किसी बात का लेकर विरोध कर रहे हैं धर्म के नाम पे। हमने मदर टेरेसा को गले लगाया, वो भी तो ईसाई थी, हमने उनको माँ का दर्जा दिया, बोला भारत में माँ से भी बड़ा किसी का दर्जा है, तो जब हम उनको दे सकते हैं तो दूसरे को भी दे सकते हैं।
कोई दर्जा नहीं।
लेकिन कोई धर्म सिर्फ डरा के, धमका के, लोभ से, लालच से अगर धर्मांतरण कराएगा तो इसका तो विरोध होना चाहिए। बोल रहा है सुप्रीम कोर्ट भी इस पर चिंता जाहिर कर रही है लगातार।
निश्चित रूप से विरोध होना चाहिए। और ऐसे जो जबरन धर्मांतरण कराते हैं उन पर तो केस दर्ज होना चाहिए, उनको जेल होना चाहिए। भारतीय संविधान की जितनी भी धाराएँ उससे संबंधित है उस पर लागू होना चाहिए। पर प्रूफ तो हो, सबूत तो हो, केस तो दर्ज हो। सरकार जिसकी सरकार है वो संगठन ये बताए तो कि हाँ ये आरोपी है और जो भुक्तभोगी है ये तो बताए कि हमको जबरन दिया, हमको एक लाख रुपया दिया, कि हमको चावल दिया, दान ये दिया और हमको पटक के किया, बंदूक की नोक पर किया, धमकाया, हमारी बेटी को उठा लेने की धमकी दी। तो ये अगर ऐसा है तो निश्चित रूप से उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। उसके लिए भारतीय दंड विधान संहिता है, आईपीसी का कानून है और चूंकि धर्मांतरण कानून बन चुका है इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन ये कह देना कि वहाँ जबरन हो रहा है और जबरन करके लोभ लालच दिया, तो लोभ लालच को भी परिभाषित करना चाहिए। जबरन किसे कहते हैं उसको भी परिभाषित करना चाहिए। ये सवाल एकदम जो भी उठा रहा है सही है। जबरन परिभाषित हो और लोभ लालच क्या है वो परिभाषित होना चाहिए।
ठीक है, अब आप कह रहे हैं कि कानून बना हुआ है तो लेकिन कानून तो सिर्फ दो ही तीन स्टेट बनाया है ना, जो बीजेपी शासित है एक तरह से कर ले, वहीं पे कानून बना के धर्मांतरण में इफ बट किंतु परंतु ऐसे रहेगा। लेकिन पूरा हमारा देश जो है, इतने स्टेट हैं उसमें, वहाँ कहीं कानून नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट में ये सुनवाई जो चल रही है लगातार कि धर्मांतरण विषय है, सुप्रीम कोर्ट का लास्ट वर्डिक्ट भी आपने देखा होगा कि नहीं ये बहुत बड़ा मेजर इशू है, इसको सिस्टम में लाना चाहिए, नहीं तो देश नहीं बचेगा। इस तरीके से बयान आ रहे हैं अखबारों में। मैं तो सुप्रीम कोर्ट में खड़ा नहीं था, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, देश संविधान से चलता है। देश के देश हमारा धर्मनिरपेक्ष है। जब हमारा संविधान बना, संविधान सभा में जब ये संविधान की धाराएं बनी तो मौलिक अधिकार से हम लोगों को विभूषित किया गया। देश के हर नागरिक को मौलिक अधिकार दिया गया जिसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। और पूरे देश जो हो संविधान से चल रहा है, तो पूरे देश की सरकार जो बनती है वो संविधान से बनती है, तो संविधान पर उनको आस्था है और उस आस्था को बरकरार रखने के लिए ऐसे कानून को देश की देश की राज्य की सरकारें जानती है कि अगर हम ऐसा कानून बनाएंगे तो कहीं ना कहीं विद्वेष और सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलेगा। तो इस तरह के कानून जहां पर जिस सरकार पर छुटपुट घटनाओं को लेकर हम कानून बना दें, ऐसा नहीं हो सकता, उसके लिए व्यापक ये होना चाहिए। इसलिए सुप्रीम कोर्ट की जहां तक आप बात करें, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ये महसूस अगर कर रहा है तो सर्वोच्च न्यायालय के जो हम लोग आदेश को पढ़ेंगे, जजमेंट को पढ़ेंगे, तो आप देखिएगा उसमें कि कहीं वो ये नहीं कह रही है कि ये अल्लाह उस चिंता जरूर कर रही है, लेकिन किस घटना को लेकर चिंता करे, सिर्फ चिंता व्यक्त करना और आदेश में बहुत अंतर होता है। चिंता तो हर नागरिक कर रहा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का इशारा है, अगर ऐसा हो रहा है तो इसमें चिंता का विषय है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ये पर नहीं, नहीं कहा, आदेश नहीं दिया कि रोक लग जाना चाहिए, ये इस कानून को कड़े से कड़ा पालन पालन होना चाहिए, ये नहीं कहा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पर अब तक ऐसे कोई भी सबूत प्रस्तुत नहीं किए गए जिसके ये साबित हो जाए कि जबरन और लोभ लालच से हो रहा है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट जो है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय, वो भी संविधान की आ, का जो फंडामेंटल राइट है उसको वो बहुत महत्व दे रहे हैं। और मुझे लगता है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो संविधान पे प्रत्येक व्यक्ति को दिया गया है उसका पालन सुप्रीम कोर्ट भी कर रही है। और जहाँ जहाँ ये कानून नहीं बना है वहाँ भी उस, उस राज्य की सरकारें भी संविधान पर पूरा विश्वास करती है, तभी ऐसा संभव हो पा रहा है।
शुक्रिया। तो आपने रतन तिर्की को सुना, ये कह रहे हैं कि अगर वेग में कोई कह दे, चाहे वो गवर्नमेंट हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी संस्था, कि हम जबरन धर्मांतरण करा रहे हैं, तो जबरन की परिभाषा क्या है? क्या हम किसी को बंदूक, किसी का डर, किसी का किडनैप करके करा रहे हैं? अगर लोभ दे रहे हैं तो लोभ में क्या दे रहे हैं? पैसे, रुपए, ज़मीन क्या दे रहे हैं? इसको परिभाषित करने की ज़रूरत है। नहीं तो कह रहे हैं कि हम अल्पसंख्यक है, इस वजह से बहुसंख्यक सिर्फ हमको डरा के या हमारे चर्चों पर हमला करके धार्मिक स्थल पर सिर्फ ये आरोप थोप नहीं सकता कि हम जबरन धर्मांतरण या मतांतरण करा रहे हैं। बोले इसका उदाहरण भी है, 200 साल पहले ईसाई समुदाय भारत में आया और अगर इतनी ही तेज़ी से धर्मांतरण और मतांतरण होता तो हमारी आबादी दो दशमलव तीन प्रतिशत ही क्यों रहती, अधिक क्यों नहीं हुई? इस पे विचार करना चाहिए। कह रहे सरकार और सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो मान्य है, लेकिन जो ये ढका हुआ सेकुलरिज्म है इससे भी हम लोग सचेत हो गए हैं अब। शुक्रिया।
बायोम ने दिए हैं नीट 2022 के jharkhand toppers।
Class 8, 9, 10th, 11th and 12th के स्टूडेंट्स के लिए आ गया है बायोम टैलेंट रिवॉर्ड एग्जामिनेशन, जहां उड़ान एडमिशन स्कॉलरशिप में पाएं up to 1.25 crore discount and up to 100% scholarship in classroom program along with cash prize and reward.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The follow-up.in. Like, share, and the follow-up.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.